हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी अच्छी चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NPCIL Narora के 2022 के एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि साइंस और जीके के रहने वाले हैं। तो आइए फ्रेंड्स अब स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, कार्य का मात्रक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि जूल। यानी कि जो जूल है वो कार्य का एसआई मात्रक है। अब देखते हैं ये वाट क्या है। तो शक्ति का जो एसआई मात्रक होता है वो क्या होता है, तो वाट है। बल का एसआई मात्रक जो होता है वो क्या है, तो न्यूटन है। और बल का जो सीजीएस मात्रक होता है वो क्या होता है, तो डाइन होता है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकेंड, अदिश राशि के उदाहरण है। यानी कि आपको ये बताना है कि अदिश राशि कौन सा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि तापमान। यानी कि जो तापमान है वो अदिश राशि है। और बाकी सब ऑप्शन में दिया है जैसे बल, ये क्या है, तो ये सदिश राशि है। त्वरण क्या है, ये भी सदिश राशि है। समवेग क्या है, ये भी सदिश राशि है। और जो तापमान है वो अदिश राशि है। अब इसके कुछ पॉइंट्स के बारे में देख लेते हैं। जैसे कि वैसी भौतिक राशि जिसमें क्या होता है, केवल परिमाण होता है और दिशा जो है वो नहीं होता है, तो वैसे जो वैसे जो राशि होती हैं उन्हें क्या बोलते हैं, तो उन्हें अदिश राशियाँ बोलते हैं, यानी कि अदिश राशियाँ कहलाती है। अब जैसे में कौन-कौन से अदिश राशि कहलाता है, जैसे कि जो द्रव्यमान हुआ वो अदिश राशि है, कार्य हुआ ये भी अदिश राशि है, ऊर्जा हुआ, शक्ति हुआ, क्षेत्रफल हुआ, घनत्व हुआ, चाल हुआ, आयतन हुआ, दूरी हुआ, धारा, आखिर बाकी सभी बहुत सारे अदिश राशि दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, गति का दूसरा समीकरण और समय के बीच का जो संबंध है देता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि स्थिति। यानी कि गति का दूसरा समीकरण स्थिति और समय के बीच का संबंध को बताता है या फिर देता है। जैसे कि जो गति है, जो गति के जो समीकरण है वो तीन है और कौन-कौन से हैं, तो जैसे कि फर्स्ट क्या है, तो फर्स्ट जो समीकरण है वो है v बराबर u plus A T.
सेकंड क्या है, तो गति का जो दूसरा समीकरण है वो क्या है, तो एस बराबर U T plus half A T square. तीसरा जो समीकरण है वो क्या है, तो we square बराबर U square plus two A S, ये तीसरा समीकरण है। अक्सर एग्जाम्स में ये तीनों समीकरण से क्वेश्चंस रहते हैं, तो आप इस तीनों समीकरण को अच्छे से याद कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, रॉकेट लॉन्चिंग कौन से नियम पर आधारित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि न्यूटन के गति का जो तृतीय नियम है उस पर आधारित है रॉकेट लॉन्चिंग। अब समझ लेते हैं और कौन-कौन से आधारित है, यानी इसके उदाहरण कौन-कौन से हैं। तो न्यूटन की गति के जो तृतीय नियम है उसके उदाहरण है जैसे कि ज़मीन पर चलते समय ज़मीन पर चोट करना, ये भी क्या है, तो न्यूटन की गति का तृतीय नियम पर ये आधारित है, यानी कि ये भी इसके उदाहरण है। नेक्स्ट क्या है, तो नाव से कूदने पर नाव का पीछे की ओर हट जाना, ये भी क्या है, तो न्यूटन की गति का तृतीय नियम पर आधारित है, यानी कि उसके उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, अम्लीय वर्षा होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि SO2 और NO2 के कारण क्या होती है, अम्लीय वर्षा होती है। अब देख लेते हैं इसके पॉइंट्स के बारे में, जैसे कि अम्लीय वर्षा के कारण मृदा की अम्लीयता बढ़ जाती है, यानी कि जब अम्लीय वर्षा होती है तो क्या होता है, तो जो मिट्टी होता है उसमें क्या होता है, अम्लीयता, जो मिट्टी में जो अम्लीयता होती है वो बढ़ जाती है। और अम्लीय वर्षा में जो पीएच मान होता है वो कितना हो जाता है, तो जो पीएच मान का जो स्तर है वो 5.5 से कम हो जाता है। आपको पता ही है कि 7 से जो कम होता है, यानी पीएच स्केल पे 7 से जो कम मान जिसका होता है वो अम्लीय होता है, और 7 से जो ज़्यादा होता है वो क्षारीय होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, लोहे में जंग लगना इनमें से किसका सामान्य उदाहरण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि रासायनिक परिवर्तन, यानी कि जब लोहे में जब जंग लगता है, जो जंग लग जाता है तो वो कौन सा परिवर्तन होता है, तो रासायनिक परिवर्तन होता है। और उसके बाद एक इसके पॉइंट्स के बारे में देख लेते हैं, जैसे कि बल्ब का जलना, ये कौन सा परिवर्तन है, तो भौतिक परिवर्तन है। और क्या है, प्लेटिनम तार का जलना, ये क्या है, तो रासायनिक परिवर्तन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से त्रिसंयोजक तत्व कौन सा है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि ये सभी। कौन कौन से हैं? तो ये सभी में कौन कौन सा, जैसे कि बोरोन हो गया, इंडियम हो गया, एल्युमिनियम हो गया, ये तीनों जो हैं ये त्रिसंयोजक तत्व हैं। अब समझते हैं त्रिसंयोजक जो होते हैं तत्व वो कौन, वो क्या होते हैं? त्रिसंयोजक में परमाणु के बीच तीन जोड़ा इलेक्ट्रॉन्स साझा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि नाभिकीय संलयन के द्वारा सूर्य की जो ऊर्जा है वो उत्पन्न होती है। अब इसके पॉइंट्स पर में देख लेते हैं, जैसे कि नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर, यानी कि नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर हाइड्रोजन बम का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, भोजन से प्राप्त ऊर्जा को कैसे मापा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि कैलोरी के द्वारा हम मापते हैं। भोजन से प्राप्त जो ऊर्जा होता है उसे हम कैलोरी के द्वारा मापते हैं। इसके पॉइंट्स के बारे में देख लेते हैं, जैसे कि तापमान को केल्विन में मापा जाता है, यानी कि जो तापमान होता है उसे केल्विन में मापा जाता है। विद्युत धारा को एम्पियर में मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो क्वेश्चन नंबर टेन, मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि यकृत जो होता है, यानी कि जो लीवर होता है वो मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग होता है। और यकृत ग्लूकोज की जो अधिक मात्रा जो होती है उसको ग्लाइकोजन में क्या करता है, तो परिवर्तित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, दीन इलाही को स्वीकार करने से इनकार करने वाला हिंदू दरबारी था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टोडरमल, यानी कि ऑप्शन ए। टोडरमल जो था वो क्या, तो वो दीन इलाही जो धर्म था, यानी कि दीन इलाही को स्वीकार करने से इसी ने क्या किया था, इनकार कर दिया था। अब इसके पॉइंट्स के बारे में देख लेते हैं, जैसे कि मान सिंह अकबर के नवरत्न में थे, जो यानी कि जो मान सिंह था वो अकबर के जो नवरत्न था उसी में शामिल था। टोडरमल जो था वो अकबर के वजीर, यानी कि उस समय वजीर को क्या कहते थे, तो तो वित्त मंत्री कहते थे। उस समय जो टोडरमल था वो अकबर के दरबार में क्या था, तो वजीर यानी कि वित्त मंत्री था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, लौह पुरुष के नाम से प्रसिद्ध है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे उन्हें क्या कहा जाता था, तो उन्हें लौह पुरुष के नाम से ये प्रसिद्ध थे।
अब इसके पॉइंट्स के बारे में देख लेते हैं, जैसे कि शेरे पंजाब लाला लाजपत राय को कहा जाता था, यानी कि शेरे पंजाब कहा जाता था लाला लाजपत राय को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, राष्ट्रकूट वंश का महान शासक कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि गोविंद तृतीय, यानी जो गोविंद तृतीय था वो राष्ट्रकूट वंश का महान शासक था। और राष्ट्रकूट की जो स्थापना हुआ था वो 753 में हुआ था, किनके? तो दंती दुर्ग द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, साइमन कमीशन भारत में कब आया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 1928 में साइमन कमीशन जो है वो भारत आया। अब इसके पॉइंट्स के बारे में देख लेते हैं, जैसे कि साइमन कमीशन का गठन 8 नवंबर 1927 को हुआ। साइमन कमीशन में एक भी भारतीय नहीं थे, इसलिए इस मतलब इस कारण क्या हुआ था, तो जो भारतीय थे वो इसका विरोध किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, निम्नलिखित में से कौन सी सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे प्रमुख विशेषता थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि नगर नियोजन। यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता की जो सबसे प्रमुख विशेषता थी वो क्या थी? तो नगर नियोजन इसकी सबसे प्रमुख विशेषता थी। अब इसके पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि सिंधु घाटी सभ्यता में नगर एक निश्चित योजना से बनाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, भारत का नेपोलियन किसकी उपाधि है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि समुद्रगुप्त की उपाधि है। यानी कि समुद्रगुप्त को हम क्या बोलते हैं? तो भारत का नेपोलियन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, निम्नलिखित में से किस मंडल में ओजोन गैस पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि समताप मंडल में ओजोन गैस पाई जाती है। और इसके पॉइंट्स के बारे में देख लेते हैं, जैसे कि ओजोन मंडल सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरण को क्या करती है? तो रोकती है। नेक्स्ट है, ओजोन परत को डॉब्सन इकाई द्वारा मापा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, बुशमैन रहते हैं, यानी कि जो बुशमैन है जनजाति वो कहाँ पे रहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि कालाहारी रेगिस्तान में पाए जाते हैं। कौन? तो बुशमैन जनजाति। अब इसके पॉइंट्स के बारे में देख लेते हैं, जैसे कि कालाहारी मरुस्थल सबसे गर्म मरुस्थल है। नेक्स्ट, थार मरुस्थल भारत पाकिस्तान में फैला है। नेक्स्ट, गोबी मंगोलिया में स्थित है, यानी कि मंगोलिया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, उत्तरी अमेरिका के घास के मैदान को किस नाम से पुकारते हैं या फिर जानते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि प्रेरीज, प्रेरीज के नाम से जानते हैं। अब इस इसके कुछ पॉइंट्स के बारे में देख लेते हैं, जैसे कि पंपास, ये कहाँ का है, यानी कि कहाँ के घास के मैदान को पंपास कहते हैं? तो अर्जेंटीना में है। नेक्स्ट है वेल्ड्स, जो वेल्ड्स है वो दक्षिण अफ्रीका के घास के मैदान है। नेक्स्ट क्या है? डाउन्स, डाउन्स जो ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। नेक्स्ट टेपीज, जो स्टेपीज जो होता है वो रूस आदि क्षेत्र में पाए जाते हैं। यानी कि ये जो चारों हैं ये क्या है? तो ये सभी घास के मैदान हैं और इस इलाके में यानी कि इस जगह ये पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, विद्युत मोटर में रूपांतरण होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि जो विद्युत मोटर होता है वो क्या करता है? तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में क्या करता है? तो रूपांतरित करता है। अब इसके पॉइंट्स के बारे में देखें, जैसे कि जो सितार है ये क्या करता है? तो यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और अगर आप चाहते हैं इस वीडियो का pdf तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching.